हलो वैस आज रूटीन एक्टिविटी का एपिसोड नमबर 11 है आज हम प्रैक्टिस करने वाले हैं दोस्तों सपोस्ट यहां पे हस्पेंड वाइफ है और इन्हों ने बोला कि क्या उनका बेटा रोज आफिस जाता है क्या उनकी बेटी रोज चाय बनाती है तो अब बताओ द दे और क्यूशन पूछा जा रहा है क्या उनका बेटा रोज आफिस जाता है तो हमें क्या कहना होगा दे संदे डॉटर नहीं हम दे संदे डॉटर नहीं कह सकते हैं हमें कहना होगा बेर डॉटर देर संदे अब हम इसका रूल समझ लेते हैं जैसे हमने बोला कि क्या उनका बेटा रोजपार्क जाता है तो सबसे पहले हमें इंग्लिस में क्या बोलना होगा सबसे पहले बोलना होगा does their son यद्धि daughter होती तो does their daughter फिर इसके बार work's first form then object और हमने बोला कि हां उनका बेटा रोजपार्क जाता है तो सबसे पहले हमें English में क्या कहना होगा सबसे पहले कहना होगा Yes फिर इसके बाद Their son यदि Daughter होती तो Their Daughter फिर इसके बाद Var में Yes या Yes Plus Object अब मालना दोस्तों कि हमें Negative answer देना है कि नहीं उनका बेटा Rose Park नहीं जाता है तो सबसे पहले हमें English में क्या कहना होगा सबसे पहले कहना होगा No फिर इसके बाद Their son यदि Daughter होती तो Their Daughter फिर इसके बाद Does Not या Doesn't इन दोनों में से आप किसी एक को Use कर सकते हो आपको जो अच्छा लगे वह आप Put कर सकते हो फिर इसके बाद Put करना है में Work की First Form Then Object So guys अब मैं हिंदी सेंटेंस बोलूंगी और आपको English बोलना है क्या उनका बेटा रोज मार्केट जाता है क्या उनका बेटा रोज मार्केट जाता है Does their son go to market everyday हाँ उनका बेटा रोज मार्केट जाता है हाँ उनका बेटा रोज मार्केट जाता है नहीं उनका बेटा रोज मार्केट नहीं जाता है No, their son doesn't go to market everyday क्या उनका बेटा रोज चाय पीता है क्या उनका बेटा रोज चाय पीता है Does their son take tea everyday? हाँ, उनका बेटा रोज चाय पीता है Yes, their son takes tea everyday Yes, their son takes tea everyday नहीं उनका बेटा रोज चाय नहीं पीता है क्या उनका बेटा रोज चाय बनाती है क्या उनकी बेटी रोज चाय बनाती है? Does their daughter make tea everyday? Does their daughter make tea everyday? हाँ, उनकी बेटी रोज चाय बनाती है हाँ, उनकी बेटी रोज चाय बनाती है Yes, their daughter makes tea everyday Yes, their daughter makes tea everyday नहीं उनकी बेटी रोज चाय नहीं बनाती है नहीं, उनकी बेटी रोज चाय नहीं बनाती है No, their daughter doesn't make tea everyday No, their daughter doesn't make tea everyday क्या उनकी बेटी रोज चाय जाती है? Does their daughter go to gym everyday? हाँ, उनकी बेटी रोज चाय जाती है हाँ, उनकी बेटी रोज चाय जाती है Yes, their daughter goes to gym everyday Yes, their daughter goes to gym everyday नहीं, उनकी बेटी रोज चाय जाती है नहीं, उनकी बेटी रोज चाय जाती है No, their daughter doesn't go to gym everyday No, their daughter doesn't go to gym everyday क्या उनका ब्रदर रोज एक्सरसाइज करता है? Does their brother take exercise everyday? Does their brother take exercise everyday? हाँ, उनका ब्रदर रोज एक्सरसाइज करता है हाँ, उनका ब्रदर रोज एक्सरसाइज करता है Yes, their brother takes exercise everyday Yes, their brother takes exercise everyday नहीं, उनका ब्रदर रोज एक्सरसाइज नहीं करता है No, their brother doesn't take exercise everyday No, their brother doesn't take exercise everyday क्या उनकी sister रोज एक्सरसाइज जाती है? Does their sister go to office everyday? हाँ, उनकी sister रोज एक्सराइज जाती है हाँ, उनकी sister रोज एक्सराइज जाती है Yes, their sister goes to office everyday Yes, their sister goes to office everyday नहीं, उनकी sister रोज एक्सराइज जाती है नहीं, उनकी sister रोज एक्सराइज जाती है No, their sister doesn't go to office everyday No, their sister doesn't go to office everyday So guys, आज के लिए इतना ही मिलते हैं next video में तब तक आप practice करो और हाँ, ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो please like जरूर कर दे और आपने अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो please subscribe करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर ले Thank you